आपका सवाल नमबर एक है. लाल अंगूर किस देश में पाया जाना है? आपके ओप्षन है. A. जापान B. नेपाल C. अमेरिका D. भारत आपका सही जवाब होगा. ओप्षन ए. जापान देश में आपका सवाल नमबर दो है. किस पेड को काटने पर खोन निकलता है? आपके ओप्षन है. A. बर्गद B. पीपल C. ब्लाद बुद D. आम आपका सही जवाब होगा. ओप्षन C. ब्लाद बुद आपका सवाल नमबर तीन है. कौन सा जीव भूख लगने पर खुद को ही खा जाना है? आपके ओप्षन है. A. चुहा B. इसाम C. चील D. छिपकली आपका सही जवाब होगा. ओप्षन A. चुहा आपका सवाल नमबर चार है. कौन से देश में सूरज आधी रात को चमकता है? आपके ओप्षन है. A. भारत B. नार्वे C. जापान D. चीन आपका सही जवाब होगा. ओप्षन B. नार्वे आपका सवाल नमबर पांच है. कौन सी नदी अपना रंग बदलती रहती है? आपके ओप्षन है. A. नील नदी B. गंगा नदी C. केनो क्रिस्टल नदी D. यमुना नदी आपका सही जवाब होगा. ओप्षन C. केनो क्रिस्टल नदी आपका सवाल नमबर छे है. किस देश को सामपो का देश कहा जाना है? आपके ओप्षन है. A. चीन B. ब्राजी C. जापान D. भारत आपका सही जवाब होगा. ओप्षन B. ब्राजी आपका सवाल नमबर साथ है. शरीर का ऐसा कौन सा हिस्सा है, जिसमें खून नहीं पाया जाता? आपके ओप्षन है. A. अकान B. मस्तिक C. नाखून D. कॉर्मिया आपका सही जवाब होगा. ओप्षन D. कॉर्मिया आपका सवाल नमबर आथ है. किस जानवर का दूद गुलाबी रंग का होता है? आपके ओप्षन है. A. जिराफ B. गेदुआ C. हिप्पो D. बक्री आपका सही जवाब होगा. ओप्षन C. हिप्पो आपका सवाल नमबर नौ है. भारत में सबसे पहले बिजली किस शहर में आई थी? आपके ओप्षन है. A. दिली में B. कॉलकाता में C. करनातक में D. राजस्थान में आपका सही जवाब होगा. ओप्षन B. कॉलकाता में आपका सवाल नमबर दस है. कौन सी मचली हवा में उड़ी है? आपके ओप्षन है. A. डॉल्फिं B. वेल मचली C. शार्प मचली D. गर्मी मचली आपका सही जवाब होगा. ओप्षन D. गर्मी मचली आपका सवाल नमबर ग्यारा है. गौतम बुद्ध के लड़के का क्या नाम था? आपके ओप्षन है. A. कृषन B. श्याम C. राहुल D. भगर्ट आपका सही जवाब होगा. ओप्षन C. राहुल आपका सवाल नमबर बारा है. दुनिया का सबसे बड़ा देश कौन सा है? आपके ओप्षन है. A. चीन B. रूस C. भारत D. अमेरिका आपका सही जवाब होगा. ओप्षन B. रूस आपका सवाल नमबर तेरा है. बगर्मच के कितने दांट होते हैं? आपके ओप्षन है. A. तैटालीस दांट B. बयालीस दांट C. असी दांट D. बयासी दांट आपका सही जवाब होगा. ओप्षन C. असी दांट आपका सवाल नमबर चौधा है. दाधी जी की फोटो नोट पर कब से आना शुरू हुई? आपके ओप्षन है. A. उन्नीस सो च्यानवे B. उन्नीस सो सैटीस C. उन्नीस सो पचास D. उन्नीस सो सैटालीस आपका सही जवाब होगा. ओप्षन A. उन्नीस सो च्यानवे आपका सवाल नमबर पंदरा है. घरी का आविशकार किसने किया था? आपके ओप्षन है. A. ठॉंसन ने B. चार्ल्स ने C. पीटर ने D. इन्नीस सो च्यानवे आपका सही जवाब होगा. ओप्षन C. पीटर ने आपका सवाल नमबर सोला है. कौन सा जीफ पक्षियों की तरह घोर्सला बना कर रहता है? आपके ओप्षन है. A. चमगादर B. गिलहरी C. बिल्ली D. किंकोब्रा आपका सही जवाब होगा. ओप्षन D. किंकोब्रा आपका सवाल नमबर सत्रह है. भारत में चंडन की लकडी सवाल दिक किस राज में पाई जाती है? आपके ओप्षन है. A. केरल B. असम C. करनातक D. तमिलनाडू आपका सही जवाब होगा. ओप्षन C. करनातक आपका सवाल नमबर 18 है. किस पेड को कभी घर के अंदर नहीं लगाना चाहे? आपके ओप्षन है. A. पीपल B. केला C. गाम D. मीन आपका सही जवाब होगा. ओप्षन A. पीपल आपका सवाल नमबर 19 है. भारत का पहला सोने का एटीम तहां खोला गया है. आपके ओप्षन है. A. हेदराबाद B. मुंबई C. दिल्ली D. गुजराथ आपका सही जवाब होगा. ओप्षन A. हेदराबाद आपका सवाल नमबर 20 है. खून की नदी किस नदी को कहा जाता है? आपके ओप्षन है. A. ताप्ती नदी B. गोदावरी नदी C. लोहित नदी D. यमुना नदी आपका सही जवाब होगा. ओप्षन C. लोहित नदी आखरी सवाल आपके लिए है. भारत में स्वतंत्रता के बाद आम चुनाव कब शुरू हुआ? आपके ओप्षन है. A. उन्नी सो सैटालीस में B. उन्नी सो बावन में C. उन्नी सो सत्तावन में D. उन्नी सो बासट में अपना सही जवाब कॉमेंट बॉक्स में दीजिए. और विडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें. धन्यवाद